देखिए, अगर आप किसी बैंक का बैंक बीसी लेना चाहते हो, बैंक बीसी बनना चाहते हो, तो आपको ये चीज़ मालूम होगी कि बैंक बीसी लेने के लिए सबसे पहले आपका एक इंटरव्यू होता है, ठीक है। सर्टिफिकेट लगता है वो तो अलग चीज़ है भाई, चलो आईएफबीएफ का बैंक बीसी का सर्टिफिकेट लगेगा वो तो लगेगा ही, पर दोस्तों जब आप बैंक में जाओगे, बात करोगे, तो वहाँ पर आपका एक इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में पास होने के बाद ही आपको बैंक बीसी मिलेगा। आज की वीडियो में मैं टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि इंटरव्यू में पूछे जाते हैं बैंक बीसी के, वही आपको बताने वाला हूं। इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से समझ लेना, क्योंकि दोस्तों ये आपके इंटरव्यू क्वेश्चन में पूछे जाएंगे। हालांकि जब मैंने इंटरव्यू दिया था बैंक बीसी के लिए india post payment bank का, तो वहाँ पर मुझसे यही क्वेश्चन पूछे गए थे और इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपकी भी हेल्प हो सके और आप भी एक बार में इंटरव्यू को क्लियर कर सको, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये सारे क्वेश्चन चाहिए, इनकी PDF डाउनलोड करनी है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस PDF का लिंक दिया हुआ है, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत में बीमा उद्योग का नियामक या रेगुलेटर कौन है? दोस्तों देखिए, आप सोच रहे होंगे बीमा, यहाँ पर बीमा के बारे में क्यों पूछा जा रहा है। दोस्तों बीमा के बारे में इसलिए पूछा जा रहा है क्योंकि जो बैंक बीसी देती है, जो बैंक बैंक बीसी आपको देगा, उसका एक काम इंश्योरेंस करवाना भी होता है, ठीक है। वो चाहता है कि भाई आपके दुकान से या आपके सेंटर से लोग इंश्योरेंस भी करवाएं, इसीलिए ये क्वेश्चन इसमें ऐड किए जाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है क्या है, निम्नलिखित में से भारत में बीमा उद्योग का नियामक या रेगुलेटर कौन है? तो इसका आंसर है भारतीय बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण, IRDA, ठीक है। आप IRDA यहाँ पर समझ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि जोखिम ट्रांसफर से संबंधित है? बीमा। बीमा जोखिम ट्रांसफर से संबंधित है, इसमें जोखिम को ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है। मतलब कि जो हमें टेंशन थी कि भाई मरने के बाद क्या होगा फैमिली का, वो अपना खर्चा कैसे चलाएगी, तो वो जोखिम हमने ट्रांसफर कर दिया किसको, बीमा कंपनी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमा योजना भारत सरकार द्वारा नहीं बल्कि बीमा कर्ता द्वारा प्रायोजित की है? इसका आंसर है जन आरोग्य। जो जन आरोग्य योजना है वो बीमाकर्ता द्वारा प्रायोजित की जाती है, की गई है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जोखिम पुलिंग के जरिए किए किए जाने वाले जोखिम ट्रांसफर को क्या कहते हैं? बीमा। जोखिम पुलिंग के जरिए जोखिम ट्रांसफर करने को क्या कहते हैं? बीमा कहते हैं, इंश्योरेंस कहते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, जोखिम घटाने के अवसरों को कम करने संबंधित उपायों को डैश कहते हैं, हानि रोकथाम, ठीक है। जोखिम घटाने के अवसरों को कम करने संबंधी उपायों को हानि रोकथाम कहते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बीमाकर्ता को जोखिम ट्रांसफर करने पर यह संभव हो जाता है। मान लिया आपने बीमा करता मतलब बीमा कंपनी को आपने इंश्योरेंस करवा दिया, अपना जोखिम ट्रांसफ़र करवा दिया, तो उसके बाद क्या होगा? उसके बाद दोस्तों आप शांतिपूर्वक अपने कारोबार को और अपने अधिक प्रभावी बनाने का काम कर सकते हैं। मतलब आपको टेंशन नहीं हो जाए, आपको टेंशन नहीं होगी, आप तसल्ली से अपना काम पे ध्यान दीजिए, बाकी बीमा कंपनी देखेगी अगर आपको कुछ हो जाता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक बीमा कारोबार की शुरुआत डैश से हुई थी। इसका आंसर है लॉयड्स, लॉयड्स से हुई थी आधुनिक बीमा की शुरुआत। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, बीमा के संदर्भ में जोखिम अपने पास रखना ऐसी परिस्थिति की ओर संकेत करता है जहां पर, इसका आंसर ये वाला, व्यक्ति स्वयं ही जोखिम एवं उसके प्रभाव को झेलने का निर्णय लेता है। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, उस परिदृश्य की पहचान करें जहां की, जहां बीमा की जरूरत पर एक बहस की आवश्यकता होती है, आवश्यकता नहीं है। इसका आंसर है तृतीय पक्ष के लिए मोटर बीमा। दोस्तों कहने का मतलब यह है कि कौन से प्रकार का बीमा है जहां पर कुछ समझाने की जरूरत नहीं है, आपको बीमा अपने आप लेना पड़ेगा, तो वो है आपका मोटर बीमा। आप कार के लिए या फिर बाइक के लिए इंश्योरेंस लेते हो, उसके लिए कोई आपको समझाता नहीं है कि भैया ले लो, आपको लेना ही पड़ता है क्योंकि उस पर जुर्माना लगा हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ बिना समझाए हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डैश बीमा अनिवार्य है, तो वही है मोटर तृतीय पक्ष दायित्व। ये वाला जो बीमा है मोटर बीमा, ये अनिवार्य है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पक्ष जीवन बीमा अनुबंध के लिए योग्य नहीं है? नाबालिग। नाबालिग अपना बीमा नहीं करा सकता, हालांकि उसको नॉमिनी में या उसके बिहाफ पर कुछ निकले हुए हैं एल आई सी के अंदर, वहाँ पर हो सकता है, पर बाकी नहीं हो सकता। ठीक है दोस्तों, सारे क्वेश्चन मेरे उसमें आए थे जो india post payment bank का इंटरव्यू होता है, उसमें सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, तो वही क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ। अपनी बीमा पॉलिसी के संबंध में शिकायत रखने वाला एक ग्राहक डैश के माध्यम से I R D A से संपर्क कर सकता है। इसका आंसर है आई जी एम एस। यानी कि अगर किसी को शिकायत करनी है, I R D A से बात करनी है किसी इंश्योरेंस पॉलिसी को लेकर, तो वो आई जी एम एस के थ्रू बात कर सकता है, संपर्क कर सकता है। अब इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो उसकी फुल फॉर्म है integrated grievance management system. Integrated grievance management system इसकी फुल फॉर्म है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अनुसार किसी एक उपभोक्ता के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। इसको, इसको किसी एक उपभोक्ता के संबंध में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। वह व्यक्ति जो पुनः बिक्री के लिए सामान खरीदता है, मतलब जिसको आगे माल बेचना होता है, उसको हम ग्राहक नहीं मान सकते हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ता फॉर्म किस अधिनियम द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो इसका आंसर ये वाला, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम दस चार उन्नीस सौ छियासी, ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम दस चार उन्नीस सौ छियासी। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये चीज़ आपको मालूम होना चाहिए और बहुत बार ये आपसे पूछी जाती है, आपने पहले भी पढ़ी होगी अपनी क्लास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश का अधिकार क्षेत्र उन मामलों से है जहां वस्तुओं सेवाओं के मूल्य और क्षतिपूर्ति दावा बीस लाख रुपए तक होता है। जिला फॉर्म, मतलब जिला फॉर्म में बीस लाख रुपए तक का क्लेम कर सकते हैं। अगर कोई बात होती है, कोई केस वगैरह करना होता है तो जिला फॉर्म में बीस लाख तक कर सकते हैं। इसके अलावा बीस लाख से सौ लाख मतलब एक करोड़ तक किसमें कर सकते हैं? राज्य में, ठीक है। बीस लाख से लेकर एक करोड़ तक राज्य में यहाँ पर आप केस कर सकते हो। उपभोक्ता विवाद मतलब कि कस्टमर कंज्यूमर कोर्ट में कोई केस है आपका तो वो कर सकते हो आप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कथन बीमा लोकपाल क्षेत्र अधिकार के संबंध में नहीं है? मतलब कौन सी बात बीमा लोकपाल के क्षेत्र में नहीं आती है? तो उसका आंसर ये वाला, बीमा लोकपाल केवल निर्दिष्ट क्षेत्रीय सीमाओं के भीतर काम करता है, ये बात नहीं आती है, इसका मतलब काम करता है वो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बीमा लोकपाल के पास शिकायत कैसे की जाती है? तो शिकायत कैसे की जाती है भैया? लिखित रूप में की जाती है। बीमा लोकपाल के पास शिकायत लिखित रूप में की जाती है, आपको लिख के देना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बीमा लोकपाल के संपर्क करने की समय सीमा क्या होती है? बीमा कंपनी द्वारा शिकायत की अस्वीकृति के एक वर्ष के भीतर, यानी कि कोई इंश्योरेंस को लेकर बात थी आपकी और वो आपकी कंपनी ने नहीं मानी, तो जब से कंपनी ने आपकी बात नहीं मानी है या आपने जो बोला था वो नहीं किया है, आपकी शिकायत है, तो आपको जो भी जब भी ये हुआ है, ये केस हुआ है, तब से आपको एक साल के अंदर अंदर अपनी शिकायत कंज्यूमर कोर्ट में करनी पड़ेगी, ठीक है, बीमा लोकपाल में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नहीं कि आप दो साल बाद जाग रहे हो, आप बोल रहे हो कि मैंने एक साल पहले कंपनी को बोला था और कंपनी ने मेरी बात सुनी नहीं, तो आप उस केस में ऐसा कुछ नहीं होगा, आपको एक साल के भीतर भीतर अपनी शिकायत करनी पड़ेगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी लोकपाल के पास शिकायत करने के लिए पूर्व आवश्यकता नहीं है? मतलब कौन सी चीज़ के, कौन सी चीज़ इनमें से नहीं चाहिए बीमा लोकपाल के पास शिकायत करने के लिए? तो उसका आंसर ये रहा, शिकायत को लोकपाल से पहले उपभोक्ता फॉर्म से संपर्क करना, मतलब कि आपको कंज्यूमर फॉर्म से, जो कंज्यूमर फॉर्म होता है वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट लोकपाल, बीमा लोकपाल के पास शिकायत कर सकते हो, ठीक है। ऐसे नहीं कि पहले आपको यहाँ जाना पड़ेगा उसके बाद यहाँ जाना पड़ेगा, ऐसे नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ पर पहुँच सकते हो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या लोकपाल के पास शिकायत दर्ज करवाने के लिए कोई फीस लगती है? तो इसका आंसर है ये रहा, कोई भी फीस या शुल्क भुगतान करने की आवश्यकता नहीं होती है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी शिकायत लिखी जाएगी और उस पर काम किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या निजी बीमा कंपनी के खिलाफ शिकायत दर्ज की जा सकती है? जो प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी है उसके खिलाफ हम कंप्लेन कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। हाँ जी, निजी बीमा कंपनी के खिलाफ भी शिकायत दर्ज की जा सकती है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में बीमा लोकपाल के कार्यालय कहाँ है, मतलब कितने हैं? ठीक है दोस्तों, इसका आंसर अभी इसमें लिखा नहीं है, कोई बात नहीं, मैं लिख दूंगा आपको। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद, इनमें से कौन सा बीमा पॉलिसी के संबंधित शिकायत दर्ज कराने के संबंध में ग्राहक के लिए सबसे प्रयुक्त उपयुक्त होगा? तो इसका आंसर है बीमा लोकपाल। ठीक है, बीमा लोकपाल सबसे प्रयुक्त होगा। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश बीमा धारक और बीमाकर्ता के आपसी समझौते द्वारा मध्यस्थ और परामर्शदाता के रूप में संदर्भ शर्तों के भीतर कार्य करने पर कार्य करता है, कार्य पर कार्य कर सकता है। इसका आंसर है बीमा लोकपाल। बीमा लोकपाल होता है वो आप मतलब जिसने इंश्योरेंस करवाया है और जो कंपनी है उसके भीतर समझौते, उसके भीतर जो, मतलब जो भी उनकी बात है, जो भी शिकायत है, उसको बीच में समझौता करवाने का काम करता है क्या? बीमा लोकपाल। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्प वैध उपभोक्ता शिकायत के लिए आधार नहीं बन सकता। मतलब इनमें से कौन सी बात है जिसको लेकर आप शिकायत नहीं कर सकते, कंप्लेन नहीं कर सकते? तो इसका आंसर है ये वाला, ग्राहक को अपनी श्रेणी में सबसे अधिक सबसे अच्छे उत्पाद की सलाह नहीं देने वाला दुकानदार। मतलब कि आप इस बात पे केस नहीं कर सकते कि भाई इस दुकानदार ने मुझे ये नहीं बताया कि इसके स्टोर में सबसे अच्छी चीज़ कौन सी है, इस बात पर आप शिकायत नहीं कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन बीमा के संदर्भ में बीमा योग्य हित कब विद्यमान होना जरूरी है? बीमा कराते समय। बीमा कराते समय आपका उसमें इंटरेस्ट होना चाहिए। ठीक है, जब आप बीमा लेते हो सारी टर्म एंड कंडीशन जो भी है उस समय ही आपको देखनी पड़ती है एक तरह से मान लीजिए आप। जीवन बीमा के संदर्भ में बीमा योग्य हित कब विद्यमान, दोस्तों सेम क्वेश्चन आ गया दोबारा, कोई बात नहीं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बीमा योग्य हित के संबंध में निम्न में से कौन सा सही नहीं है? ठीक है, तो इसका आंसर है ये वाला, मित्रों द्वारा एक दूसरे के लिए बीमा लेना, ये चीज़ सही नहीं है। मित्रों द्वारा मतलब एक फ्रेंड दूसरे फ्रेंड के लिए बीमा नहीं ले सकता, ये चीज़ सही नहीं है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प रमेश द्वारा बीमित नहीं किया जा सकता? इसका आंसर रमेश के मित्र, मतलब रमेश का जो मित्र है वो बीमा नहीं करवा सकता, मित्र बीमा नहीं करवा सकता, बाकी घर का कोई भी करा सकता है, उसकी पत्नी करवा सकती है, उसके माता पिता करा सकते हैं, पर उसका मित्र नहीं करा सकता रमेश का बीमा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद, डैश गलत बयान से संबंधित होता है जो बिना किसी धोखाधड़ी इरादे से दिए गए हैं। गलत बयानी, गलत बयानी मतलब कि गलत इन्फॉर्मेशन देना, गलत बात बोल देना, वो गलत बयान संबंधित होता है जो किसी बिना धोखाधड़ी इरादे से दिए गए हैं, ठीक है। गलत बयानी मतलब गलती से मुझसे कुछ निकल गया एक तरह से, ये मान लीजिए आप। एच एल वी की धारणा, एच एल वी की धारणा किसके आविष्कार की है? मतलब एच एल वी किसने आविष्कार की है, ये किसने खोजा है? तो उसका आंसर है प्रोफेसर ह्यूमबर, प्रोफेसर ह्यूमबर ने खोजा है इसको, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मिस्टर राजन प्रतिवर्ष एक लाख बीस हजार रुपये कमाते हैं, ठीक है भाई, तथा <coughs> तथा स्वयं पर रुपये चौबीस हजार रुपये खर्च करते हैं, ठीक है। उनकी आकस्मिक मृत्यु हो जाने पर परिवार को प्रतिवर्ष छियानवे हज़ार रुपये की शुद्ध कमाई की हानि होगी। मतलब कि भाई एक लाख बीस हज़ार रुपये कमा रहे थे वो, जिसमें से चौबीस हज़ार रुपये उन पर खर्च हो रहा था, बाकी का जो छियानवे हज़ार रुपये है वो परिवार को हानि होगी, मतलब परिवार को वो पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है। मान लें कि ब्याज दर आठ परसेंट है, ठीक है, तो ह्यूजन लाइफ वैल्यू क्या होगी? तो यहाँ पर ह्यूमन आएगा, ये ह्यूमन है, H U M A N, ठीक है, ह्यूमन है। ह्यूमन लाइफ वैल्यू क्या होगी दोस्तों? इसका आंसर आएगा हमारा ये वाला। देखिए दोस्तों यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए इन्होंने ब्याज दर बताई है, ठीक है, जबकि ब्याज दर से कोई मतलब नहीं होता। ह्यूमन लाइफ वैल्यू क्या होती है? जितना आप एक साल के अंदर कमाते हो, जितने आपकी टोटल इनकम है एक साल के अंदर, उसका दस गुना कर लेते हैं बस, ये समझ लीजिए आप। अगर आप एक साल के अंदर एक लाख रुपए कमाते हैं तो आपका बीमा कितने का होना चाहिए? दस लाख रुपए का होना चाहिए। अगर आप साल में पाँच लाख रुपए कमाते हैं तो आपका बीमा कितना होना चाहिए? पचास लाख का होना चाहिए, ठीक है। तो इसी को कहते हैं ह्यूमन लाइफ वैल्यू, कि भाई आपकी लाइफ वैल्यू कितनी है, आपको कितना इंश्योरेंस लेना चाहिए एक साल की इनकम का दस गुना, ठीक है। यहाँ पर ब्याज दर से कोई मतलब नहीं है, खर्चे से कोई भी मतलब लेना देना नहीं है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह कौन सी पारंपरिक विधि है जो किसी व्यक्ति को कितने बीमा की आवश्यकता होती है का निर्णय लेने में मदद करती है? तो अभी हमने क्या था, उसका आंसर था मानव जीवन मूल्य, ह्यूमन लाइफ वैल्यू। अभी क्या था ना हमने भाई दस गुना चाहिए, तो वो यही सूत्र है, इसी के अंदर वो वो चीज़ आती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कर नियोजन का उद्देश्य नहीं है? मतलब इनमें से कौन सी बात है जिसका उद्देश्य नहीं है कि भाई टैक्स बचाया जाए एक तरह से मान लीजिए। तो इसका आंसर है कर चोरी। अगर आप टैक्स की चोरी करोगे तो ये चीज़ गलत है, ये चीज़ टैक्स बचाने को लेकर नहीं है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित बीमा योजनाओं में से इसमें बचत का तत्व बहुत कम अथवा कुछ भी नहीं रहता, मतलब इसमें सेविंग का कोई पॉइंट नहीं है। तो इसका आंसर है मियादी बीमा योजना। दोस्तों मियादी बीमा योजना क्या होती है बताता हूँ आपको मैं। ये होती है आपकी टर्म इंश्योरेंस। टर्म इंश्योरेंस आपने सुना भी होगा। इसमें क्या होता है, मान लीजिए आप चार सौ रुपये भर रहे हो एक महीने के और आपका प्लान है दस लाख का या फिर तीस लाख का मान लीजिए। तो अगर आपने सत्तर साल तक ये प्लान लिया हुआ है और सत्तर साल की उम्र तक आपकी डेथ नहीं होती है, मृत्यु नहीं होती है, तो उस केस में उसके बाद क्योंकि सत्तर साल आप हो चुके हो तो उसके बाद आपका जो प्लान है, जो इंश्योरेंस है वो एक्सपायर हो जाएगा और आपने अभी तक जितना भी पैसा भरा था वो पैसा आपको नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा उसमें से, ठीक है। तो वो बचत के लिए नहीं की जाती है, बेसिकली वो सिर्फ आपका जो जोखिम है, जो इंश्योरेंस है, जो एक तरह से प्योर इंश्योरेंस है, उसी के लिए किया जाता है कि भैया मैं मरूंगा तो मेरे परिवार को इतना पैसा मिल जाएगा, बाकी मैं जिंदा रहूंगा उस अवधि तक तो कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो उसको कहते हैं टर्म इंश्योरेंस। <coughs> इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय बाजारों में विशाखन से जोखिम कैसे कम हो जाता है? तो इसका आंसर है विभिन्न अस्तित्व संवर्गों में निधि का निवेश, ठीक है, विभिन्न अस्तित्व संवर्गों में निधि का निवेश। दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो फाइनेंशियल मार्केट होती है उसमें आप अलग-अलग जगह पर निवेश करते हो, मतलब कुछ पैसा आपने सेविंग में डाल दिया, कुछ पैसा आपने फिक्स में डाल दिया, कुछ पैसा आपने शेयर्स में लगा दिया, कुछ म्यूचुअल फंड्स में लगा दिया। तो अलग-अलग जगह पे आप अपने पैसे को रखोगे तो उससे क्या होगा, उससे आपको आ, क्या कहते हैं, अलग-अलग अलग-अलग जगह में जो फ़ायदा होने वाले हैं वो सब मिलेंगे, प्लस में आपका जो रिस्क है वो भी कम होगा, ठीक है। भाई अगर शेयर मार्केट गिरेगी तो गिर जान दो, बाकी आपका जो पैसा फिक्स में रखा हुआ था या फिर आपका जो पैसा म्यूचुअल फंड्स में लगा हुआ था या कहीं और लगा लगा हुआ था, वहाँ पर आपका पैसा बच जाएगा, ठीक है। अगर आप सारा पैसा एक जगह लगा दोगे तो वहाँ पर आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, रिस्क ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा धन संचय का उत्पाद है, मतलब पैसा जमा करने का उत्पाद कौन सा है, वो है आपका शेयर, ठीक है। शेयर्स आपके पैसे जमा करने के उत्पाद हैं, इससे आपका पैसा कई गुना बढ़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन के किस चरण में, सॉरी, जीवन के किस चरण में कोई व्यक्ति पूर्व बचतों को सर्वाधिक महत्व देता है? मतलब उसने जो पहला पैसा बचाया हुआ है सबसे ज़्यादा उसको मतलब ज़रूरत कब पड़ेगी उसकी, तो उसकी ज़रूरत पड़ेगी उसको सेवानिवृत्ति सेवानिवृत्ति के बाद, यानी कि रिटायरमेंट के बाद। जब वो रिटायर हो जाएगा उसके बाद उसको उसने जितना भी पैसा पहले बचाया होगा वो काम आएगा, उसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अभी क्या, अभी तो आप जितना कमा रहे हो खा रहे हो, पर जब आप कमाने लायक नहीं रहोगे तो उस केस में आपको ज़रूरत पड़ेगी भैया कितना पैसा आपने बचाया था, और उसके हिसाब से आपकी ज़िंदगी चलेगी आगे की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निवेश समय सीमा और प्रतिफल के बीच क्या संबंध होता है? तो इसका आंसर ये वाला, बड़ी निवेश समय सीमा अधिक प्रतिफल, मतलब ज़्यादा टाइम के लिए निवेश करोगे तो आपको अधिक लाभ मिलेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा आकस्मिक उत्पादों के तहत वर्गीकृत किया जा सकता है? जीवन बीमा, ठीक है। जीवन बीमा आकस्मिक उत्पादों के तहत वर्गीकृत किया जाता है, मतलब अचानक क्या हो जाए उसके लिए बीमा किया जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर पॉलिसी जारी करते समय इसके कुछ नियम और शर्तों में संशोधन किया जाना आवश्यक है, ठीक है, तो यह कार्य डैश के माध्यम से संशोधनों का निर्धारण करके पूरा किया जा सकता है। इसका आंसर है पृष्ठांकन, मतलब उसमें नंबर देना पड़ेगा आपको कि भैया ये चीज़ संशोधन की गई है, इसका नंबर ये है, सब कुछ आपको बताना पड़ेगा। इसका आंसर है पृष्ठांकन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अमूर्त उत्पाद है? अमूर्त का मतलब होगा जिसको हम छू नहीं सकते, तो ये है हमारा जीवन बीमा, ठीक है। जीवन बीमा को हम छू नहीं सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजीवन बीमा का प्रीमियम भुगतान टर्म बीमा के प्रीमियम भुगतान की तुलना में डैश होता है, अधिक होता है। दोस्तों मैंने बताया था आपको जो टर्म इंश्योरेंस होता है आपका उसका बीमा बहुत कम होता है, उसका सॉरी उसका इंश्योरेंस सॉरी प्रीमियम बहुत कम होता है, उसका बहुत कम पैसे आपको भरने पड़ते हैं अधिक बीमा के लिए, ठीक है। जबकि जो नॉर्मल लाइफ जो सेविंग प्लान्स होते हैं उसमें आपको ज़्यादा पैसे भरने पड़ते हैं, क्योंकि इसमें आपको पैसा वापस मिलता है, जबकि टर्म में आपको पैसा वापस नहीं मिलता है। अगर आपकी डेथ हो जाएगी तो पैसा मिल जाएगा टाइम पे, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, भूल जाओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने जीवन बीमा के लिए आपने आपके द्वारा प्रीमियम का भुगतान जितना डैश होगा, आपकी मृत्यु की स्थिति में लाभार्थी को क्षतिपूर्ति का भुगतान भी उतना डैश होगा। मतलब जितना ज़्यादा प्रीमियम भरोगे, जितना ज़्यादा किस्त भरोगे आप, उतना ज़्यादा फायदा होगा भाई, उतना बड़ा आपको इंश्योरेंस मिलेगा। तो सीधी सीधी बात है, अधिक अधिक, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर <clears throat> बंधन मुक्ति बीमा के पीछे उद्देश्य क्या होता है? तो इसका आंसर है हमारा आवास ऋण लेने वालों के लिए सुरक्षा प्रदान करना। मतलब दोस्तों आपने मान लीजिए घर के लिए लोन लिया हुआ है, आपने लोन लिया हुआ है तीस लाख का, बीस लाख का, पचास लाख का, और इन केस मान लो डेथ हो गई तो भाई इतना पैसा कौन भरेगा। तो इसीलिए जब भी आप ऐसा लोन लेते हो, बड़ा लोन लेते हो, तो वहाँ पर आपको साथ में टर्म इंश्योरेंस दिया जाता है या कोई इंश्योरेंस दिया जाता है जिससे, और वो इंश्योरेंस इतना अमाउंट का होता है कि भैया अगर आपकी डेथ हो जाती है तो जो कंपनी है, जो बैंक है, वो इंश्योरेंस कंपनी से आपका पैसा ले लेगा, ठीक है। नहीं तो भाई अपने घर लोगों के लिए, मतलब अपने परिवार के लिए घर लिया और पचास लाख का घर है, एक करोड़ मान लो भरना है, तो आपका परिवार एक करोड़ रुपये कहाँ से देगा, ठीक है। तो कोई फ़ायदा रहेगा नहीं, आपकी डेथ हो जाएगी और हो सकता है घर छिन जाए, इससे बढ़िया कि आप इंश्योरेंस ले लो। वैसे इंश्योरेंस दिया जाता है साथ में ताकि इतना ज़्यादा अमाउंट वो इंश्योरेंस कंपनी से ले सकें जिसने आपको लोन दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बंधक मुक्ति बीमा एमआरआई को अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है, मतलब किसके अंडर में आता है ये? तो इसका आंसर आता है घटती टर्म बीवन, सॉरी घटती टर्म जीवन बीमा। जैसे जैसे आप किस्त पे करोगे इसकी अपने जो इंश्योरेंस आपको मिलेगा जब आप बड़ा लोन लोगे हाउसिंग वगैरह के लिए, घर वगैरह के लिए, तो उसकी किस्त धीरे धीरे कम हो जाती है, क्योंकि आपका जो जो घर का लोन है वो जैसे जैसे कम होता जाएगा वैसे वैसे आपकी बीमा की किस्त भी कम होती जाएगी, ठीक है। इसमें ये फ़ायदा होता है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, घटती बी घटती मियादी जीवन बीमा में, घटती मियादी बीमा में प्रीमियम भुगतान समय के साथ साथ क्या होता है? स्थिर रहता है दोस्तों। घटती में क्या होता है? स्थिर रहता है। ये अलग था, ये अलग है, ठीक है। घटती मियादी अलग है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, घटते मियादी बीमा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है, मतलब कौन सी बात गलत है घटते मियादी टर्म इंश्योरेंस में? तो इसका आंसर ये वाला, प्रीमियम राशि कवरेज की अवधि कम हो जाती है, दोस्तों ये गलत है, ठीक है, स्थिर रहता है इसमें, बताया था ऊपर मैंने आपको, तो कम हो जाएगी, ये गलत बात गलत है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपनी की बिक्री में सुरेश का योगदान बीस परसेंट है, ठीक है भाई। वह अपने काम को जारी रखने में असमर्थ है, मतलब अब काम नहीं कर सकता, और उसकी विकलांगता के बाद कौन सी पॉलिसी नुकसान की भरपाई के करने के लिए कंपनी मदद कर सकती है, ठीक है। मतलब कि कंपनी में जो आ, सेल्स डिपार्टमेंट होता है उसमें सुरेश अच्छा काम करता था, इतना काम करता था कि जितने भी सेल्स होती थी उसका ट्वेंटी परसेंट हिस्सा सुरेश लेके आता था, ठीक है। अब क्योंकि सुरेश हो गया विकलांग तो वो काम कर नहीं सकता, तो अब जो कंपनी को हानि होगी सुरेश के ना रहने पर, उसका भुगतान कंपनी किस बीमा के थ्रू कर सकती है, कौन सी पॉलिसी होती है वो, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों ये है प्रमुख व्यक्ति बीमा। प्रमुख व्यक्ति बीमा लेनी होती है पॉलिसी इस टाइप के काम के लिए, जहाँ पर भाई इस ये व्यक्ति अगर नहीं आ पाएगा, ये व्यक्ति काम करने योग्य नहीं रहेगा, तो इसकी वजह से जितना नुकसान होगा वो कंपनी कंपनी भरेगी, इंश्योरेंस कंपनी भरेगी, ठीक है।
तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा प्रमुख बीमा सॉरी प्रमुख व्यक्ति बीमा पॉलिसी के तहत बीमा धन आमतौर पर इसमें से किससे जुड़ा होता है? तो इसका आंसर है व्यवसाय की लाभप्रदता से। व्यवसाय किस हिसाब से लाभ देता है उस पर डिपेंड करता है ये चीज़, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे करते हैं। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से किसी एक मियादी पॉलिसी खरीदने की सबसे अच्छी सलाह दी जाती है? तो इसको दी जाती है एक ऐसा व्यक्ति जिसे बीमा की ज़रूरत है लेकिन बजट कम है, मतलब उसके पास पैसे कम है पर उसको बीमा लेना है, तो वो टर्म इंश्योरेंस ले सकता है। तो उसमें देखिए यहाँ पर ये चीज़ लिखी तो ही है पर ये चीज़ सच में लागू नहीं होती, क्योंकि भाई जिसके पास पैसा नहीं है, जिसके पास बजट नहीं है, तो उसकी इनकम भी कम होगी, और इनकम कम होगी दोस्तों तो उसका टर्म इंश्योरेंस भी मुश्किल होता है। आप अगर टर्म इंश्योरेंस लेना चाहते हो तो आपकी इनकम कम से कम, मैं बता रहा हूँ प्राइवेट कंपनी की, प्राइवेट जो इंश्योरेंस कंपनी होती हैं, कम से कम उसमें बीस हज़ार रुपये मांगते हैं इनकम महीने की, ठीक है। अगर बीस हज़ार से कम है आपकी इनकम तो आपको टर्म इंश्योरेंस नहीं मिलेगा, ठीक है। तो एक तरह से ये इन्होंने लिखा हुआ है पर ऐसा होता नहीं है। जिसके पास पैसे कम होंगे उसकी सैलरी भी कम होगी, सैलरी कम होगी तो आप उसको टर्म इंश्योरेंस देते कहाँ हो, ठीक है। पर फिर भी दोस्तों आपको तो खाली इंटरव्यू पास करना है तो आप इसको रट लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिवर्सल जीवन बीमा पॉलिसी पहली बार कहाँ से शुरू की गई थी? तो इसका आंसर है अमेरिका से। यूनिवर्सल जीवन बीमा पॉलिसी अमेरिका से शुरू की गई थी सबसे फर्स्ट टाइम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिया गया कौन सा विकल्प एमडब्ल्यूपी अधिनियम के मामलों के संदर्भ में सही है? इसका आंसर है सेकंड वाला, मृत्यु दावों का निपटारा न्यासियों के पक्ष में किया जाता है, ये चीज़ सही है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पॉलिसी एमडब्ल्यूपी अधिनियम के तहत ली गई है, अगर पॉलिसी धारक पॉलिसी के तहत लाभों को प्राप्त करने के लिए एक व्यस एक विशेष न्यासी नियुक्त नहीं करना है, नहीं करता है, तो पॉलिसी के तहत प्राप्त राशि डैश को दे हो जाती है। मतलब जो पॉलिसी धारक है उसने एक तरह से अपनी पॉलिसी के लिए कुछ काम नहीं करा, कुछ भी आ, कुछ भी मतलब स्टेप नहीं उठाया, तो उस केस में जो उसका पैसा था वो पैसा राज्य के सरकारी न्यासी को ट्रांसफ़र किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए, महेश ने, एक महेश है, महेश ने उधार की पूंजी से एक व्यवसाय चलाया, मतलब उसने पैसा उधार लिया और एक काम स्टार्ट किया, ठीक है। उसके आकस्मिक निधन के बाद सभी लेनदार महेश संपत्ति को हथियाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है भाई। मतलब उसकी अचानक मृत्यु हो गई और उसके बाद जितने भी लेनदार थे जिन्होंने पैसा दिया था उसको, महेश को, वो सब पहुंच गए कि भाई हमारा पैसा दो, ठीक है। अब इनमें से कौन सी संपत्ति लेनदारों के पहुंच से परे है, मतलब लेनदार किस संपत्ति पर, किस संपत्ति पर महेश की वो हकदार नहीं होते, वो उसकी संपत्ति ले नहीं सकते, तो कौन सी संपत्ति है वो? तो इसका आंसर है ये वाला, एम डब्ल्यू पी अधिनियम के तहत धारा छः के तहत खरीदी गई मियादी जीवन बीमा पॉलिसी। जो ये चीज़ है, मतलब एक तरह से मान लो आप, आ, महेश ने मान लो कोई पॉलिसी ली है, ठीक है, इस तरीके से समझो आप इसको क्वेश्चन को। कि महेश एक व्यक्ति है, महेश ने लोन लेके लोगों से पैसा लेके अपना एक बिजनेस स्टार्ट किया। अब महेश की मृत्यु हो गई अचानक। अब जिससे उसने पैसा लिया था वो लोग आ गए। अब महेश ने एक अपनी पॉलिसी ले रखी थी, जिस पॉलिसी का घर वालों को मान लीजिए एक करोड़ रुपए मिल गया। अब जो लेनदार घर पहुंचे हैं पैसा लेने के लिए कि भैया आपने, आपके पति ने या फिर आपके हस्बैंड, जो आपका जो भी है मतलब महेश नाम का व्यक्ति, उसने हमसे पैसा लिया था बिजनेस के लिए, अब वो मर गया तो हमें पैसा दो, आपको इंश्योरेंस का पैसा मिल गया है, ठीक है। तो वहाँ पर दोस्तों जो लेनदार हैं वो महेश के इंश्योरेंस के पैसे को ले नहीं सकते, ठीक है। घर वाले मना कर सकते हैं भैया ये पैसा तो उसका इंश्योरेंस का है, ये पैसा आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यही चीज़ दोस्तों ये है कि इंश्योरेंस के पैसे के लिए हकदार नहीं है। हालांकि अगर उसकी जो बिजनेस है, उसका बिजनेस चल रहा था, बिजनेस की संपत्तियां हैं, तो वहाँ पर वो कर सकते हैं कि भैया ये बिजनेस की संपत्तियाँ हैं, ये हमें बांट दो, ये हमें दे दो, हमारा जो पैसा चुक जाएगा, तो वो कर सकते हैं, पर उसकी जो इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा है वो उससे नहीं ले सकते, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉलिसी में लैप्स का मतलब क्या होता है? अगर आपने कोई पॉलिसी कराई और उसमें लैप्स वर्ड आ गया तो इसका मतलब ये होता है कि आप पॉलिसी की जो प्रीमियम होता है, जो किस्त होती है, उसको भर नहीं रहे। अगर भरते नहीं हो तो उसमें जो गैप आता है उस गैप को कहते हैं लैप्स, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूलिप मामलों में निवेश जोखिम को कौन वहन करता है? यूलिप एक तरह की इंश्योरेंस पॉलिसी है जो कि आपके पैसे को शेयर मार्केट में लगाती है। मतलब आप जो पैसा भरोगे, जो किस्त भरोगे, वो पैसा आपका शेयर मार्केट में लगेगा, ठीक है। और आपको पता है दोस्तों शेयर मार्केट में क्या होता है, पैसा आपका बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है या बहुत ज़्यादा घट भी सकता है, ठीक है। तो इसमें जो रिस्क होगा उसको कौन वहन करेगा? बीमा धारक। इसमें जिसने पॉलिसी ली है वही रिस्क वहन करेगा कि भैया आपने इस पॉल आपने ये यूलिप प्लान लिया था और क्योंकि शेयर मार्केट गिर गई है तो आपका पैसा गिर गया, आपका पैसा डूब गया। तो इसमें जो रिस्क रहेगा वो जिसने इंश्योरेंस लिया है, जिसने पॉलिसी करवाई है, उसी का रहता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से मानक आयु प्रमाण का कौन सा एक उदाहरण है? इनकम प्रूफ का कौन सा एक उदाहरण है? पासपोर्ट, ठीक है, पासपोर्ट है दोस्तों। इसके बाद है आयु का मतलब हो गया आपका एज, सॉरी इनकम बोल दिया मैंने। एज का कौन सा एक प्रूफ है? तो पासपोर्ट एक प्रूफ होता है एज का, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए आयु प्रमाण दस्तावेजों दस्तावेजों में से उस विकल्प की पहचान करें जिसे बीमा कंपनियों द्वारा गैर मानक के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। मतलब इनमें से कौन सा डॉक्यूमेंट बीमा कंपनी नहीं लेगी एज प्रूफ के रूप में? तो इसका आंसर है राशन कार्ड। राशन कार्ड को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा एज प्रूफ के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा वैध पते का प्रमाण नहीं है? मतलब एड्रेस प्रूफ कौन सा नहीं है इनमें से? तो एड्रेस प्रूफ के लिए आप पैन कार्ड को नहीं दे सकते, ठीक है। पैन कार्ड आपका एड्रेस प्रूफ में नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस नैतिक खतरे के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? किसे, सॉरी, किसे नैतिक खतरे के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? इसका आंसर है ये रहा, बीमा की खरीद के बाद जोखिमपूर्ण व्यवहार बढ़ जाना, ठीक है, जोखिमपूर्ण व्यवहार बढ़ जाना किसी नैतिक खतरे खतरे के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। दोस्तों इसको रट लेना आप, समझना थोड़ा भारी हो जाएगा इसको। अगला क्वेश्चन है, प्रस्ताव बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला आवेदन दस्तावेजों को आमतौर पर डैश के रूप में जाना जाता है। मतलब अगर आप इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो तो वहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स रेडी किए जाते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स एक तरह से मान लो आपको दिखाए जाते हैं, दिए जाते हैं, उन डॉक्यूमेंट्स को क्या कहते हैं? उनको कहते हैं प्रपोजल लेटर या प्रस्ताव पत्र, ठीक है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित दस्तावेजों में से कौन सा विकल्प बीमा कंपनियों और बीमा धारक के बीच हुए अनुबंध का साक्ष्य है? मतलब कौन सा डॉक्यूमेंट्स है जिससे प्रूफ हो जाएगा कि भाई आपने और जो बीमा कंपनी है दोनों के बीच में ये एक तरह से समझौता हुआ है, आपने पॉलिसी ली है, कौन सा प्रूफ माना जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर है पॉलिसी का जो डॉक्यूमेंट होता है आपका बॉन्ड पेपर होता है जो आपको मिलता है बॉन्ड पेपर पॉलिसी का, वही एक इकलौता एक तरह से मान लीजिए जो प्रूफ होता है कि भैया आपने पॉलिसी ली है पॉलिसी कंपनी के द्वारा, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम प्रीमियम रसीद क्या दर्शाती है? तो इसका आंसर ये रहा, यह इस बात का एक साक्ष्य है कि पॉलिसी अनुबंध शुरू हो गया है। मतलब पहली आपने जो किस्त भरी है, जो आपको प्रीमियम की स्लिप मिली है, पर्ची मिली है, उसका मतलब ये हो जाएगा कि भैया आपका जो पॉलिसी अनुबंध था, पॉलिसी आपकी स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनी लॉन्ड्रिंग डैश धन को अर्थव्यवस्था में लाने का प्रक्रिया है, ठीक है, जिसमें इसके डैश मूल रूप को छुपाया जा, जा सकता है ताकि यह कानूनी तौर पर हासिल किया जा सकता है कि हो सके। मतलब कि मनी लॉन्ड्रिंग में क्या होता है, मनी लॉन्ड्रिंग में जो आपका एक तरह से काला धन मान लीजिए या फिर गैर कानूनी जो पैसा होता है उसको मार्केट में लाने की कोशिश की जाती है। और क्यों कोशिश क्यों कोशिश की जाती है? ताकि ये वैध हो जाए, ताकि ये वैध हो जाए, ठीक है। तो इसका आंसर होगा अवैध, अवैध अवैध धन को लाया जाता है और इसके अवैध रूप को हटाने के लिए, छुपाने के लिए, ठीक है, ताकि सब कोई वैध लगे, वैलिड लगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर पॉलिसी धारक पॉलिसी को संतुष्ट, पॉलिसी से संतुष्ट नहीं है, उसको मज़ा नहीं आ रहा, उसको तसल्ली नहीं है एक तरह से जो टर्म कंडीशन है पॉलिसी की उसको लेकर, तो वह फ्री लुक अवधि के भीतर यानी कि पॉलिसी दस्तावेज प्राप्त करने के डैश दिन के भीतर पॉलिसी को वापस लौटा सकता है। इसका आंसर है पंद्रह दिन। दोस्तों अगर कोई बीमा धारक जो जिसने पॉलिसी ली है, उसने पॉलिसी ले ली, किस्त भर दी उसने, पर उसके बाद उसको पता चलता है कि भाई यहाँ तो कुछ गड़बड़ है या फिर ये मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं इसको लेना नहीं चाहता इस पॉलिसी को, तो आप इसको वापस कर सकते हो, कैंसिल करवा सकते हो पंद्रह दिन के अंदर अंदर, पॉलिसी लेने के पंद्रह दिन के अंदर अंदर, ठीक है। एक तरह से समझ लीजिए जब आप ऑनलाइन सामान मंगाते हो अमेज़न फ्लिपकार्ट वगैरह से, तो वहाँ पर भी आपको कुछ टाइम मिलता है, भाई इतने दिनों के अंदर अंदर अगर आपको सामान पसंद नहीं आता है या कुछ सामान में फॉल्ट है तो आप सामान को वापस कर सकते हो। सेम टू सेम ये पॉलिसी को लेकर भी होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्री लुक अवधि के दौरान पॉलिसी धारक द्वारा वापस लौटाई गई पॉलिसी के संबंध में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर ये वाला, बीमा कंपनी कवर की गई अवधि के लिए अनुपातिक प्रीमियम, चिकित्सा जांच, स्टाफ चार्ज पर किए गए खर्चों के समायोजन करने के बाद प्रीमियम वापस लौटाएगी। मतलब कि मान लीजिए आपने दस हज़ार रुपये किस्त भरी थी, ठीक है, और आपने पंद्रह दिन के अंदर पॉलिसी कैंसिल करा दी, तो जो कंपनी है, कंपनी आपको ये बोलेगी भैया आपको पॉलिसी दिखाने में जो हमारा, जो हमारे कंपनी के बंदे ने अपना टाइम खर्च किया है, जो उसका पैसा लगा है, पैसा नहीं लगा, जो टाइम खर्च हुआ है वो प्लस में जो आपकी मेडिकल जांच हुई है उसमें जो पैसा लगा है, सबको घटा के मान लीजिए दो हज़ार रुपये खर्चा हो गया, तो कंपनी आपको सिर्फ आठ हज़ार रुपये वापस करेगी, समझ रहे हो। ऐसा नहीं कि आपने पॉलिसी ली पंद्रह दिन बाद लौटा दी और आपको पूरी किस्त वापस मिल गई, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि भाई कंपनी का वहाँ पर खर्चा हुआ है, कंपनी के वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स प्रिंट वगैरह किए गए हैं, टाइम लगा है, आईडी वगैरह बनी है, तो वहाँ पर जो खर्चा हुआ है, टाइम लगा है आपका, इनका मतलब कंपनी वालों का, वो अपने टाइम का पैसा चार्ज करेंगे और बाकी जो पैसा बचेगा आपका वो आपको लौटा देंगे वापस, ठीक है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, अगर किसी पॉलिसी दस्तावेज विवरण के लिए जटिल भाषा का प्रयोग किया जाता है और इसमें इससे कोई अस्पष्टता उत्पन्न होती है तो इसे आमतौर पर कैसे समझा जाएगा? बीमा धारक के पक्ष में, ठीक है। मतलब कि आपने जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स दिए थे, कंपनी ने जो आपको दिए थे, उन डॉक्यूमेंट्स में जो टर्म एंड कंडीशन है या कोई इंपॉर्टेंट बात है जो ऐसे लिखी पड़ी, ऐसे लिखी गई है कि समझ नहीं आ रही, पढ़ी नहीं जा रही, ठीक है, समझने में दिक्कत हो रही है, तो फिर समझा जाएगा कि भाई कंपनी ने जानबूझ के किया है और इस केस को जो बीमा धारक है जिसने पॉलिसी ली है उसी के पक्ष में माना जाएगा, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से इनमें से कौन एक मानव बीमा पॉलिसी दस्तावेज का पहला भाग माना जाता है? पॉलिसी अनुसूची। पॉलिसी अनुसूची जो इंश्योरेंस होता है, जो डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, उनका पहला भाग होता है ये पॉलिसी अनुसूची, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बीमा पॉलिसी अधिनियम 1938 डैश के तहत नामांकन की अनुमति सॉरी अनुमति दी जाती है। धारा 39, उनतालीस नंबर की धारा के अनुसार ही जो बीमा पॉलिसी अधिनियम 1938 है उसमें नामांकन या नई पॉलिसी लेने से संबंधित काम किया जाता है उनतालीस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन परिस्थितियों में पॉलिसी धारक को एक नियुक्त व्यक्ति की नियुक्ति करने की आवश्यकता पड़ती है? ठीक है, नॉमिनी एक नाबालिग है इसमें दोस्तों, नॉमिनी एक नाबालिग है, ठीक है, मतलब जो नॉमिनी है वो नाबालिग है, तो नाबालिग नॉमिनी के ऊपर भी एक बंदा लगाया जाता है, एक, एक और नॉमिनी एक तरह से मान लो ऐड किया जाता है, क्योंकि नॉमिनी तो नाबालिग है। मान लीजिए आपने या मैंने, मान लीजिए मैंने अपने बच्चे के नाम पे पॉलिसी करवा दी, अब मैंने बच्चे को बना दिया नॉमिनी, ठीक है, बच्चा मान लीजिए दो साल का है, तो उस केस में एक बंदा और नॉमिनी बनाना पड़ेगा ताकि मुझे कुछ हो जाए, क्योंकि भाई वो तो दो साल का है तो उसे क्या पता, या उसे पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा कुछ गारंटी नहीं है, तो उसको देखने के लिए एक बंदा और नॉमिनी बनाया जाता है उसके ऊपर कि भैया अगर कुछ हो जाता है और अगर ये जो बच्चा है वो बालिग नहीं होता और उससे पहले कुछ हो जाता है तो इतने पैसे को तू संभाल कर रखेगा, और जब बच्चा बालिग हो जाएगा तो उसके बाद उसको ट्रांसफ़र किया जाएगा, ठीक है, ये ये रूल होता है इनका।
इसके बाद होगा अगला क्वेश्चन, नीचे दिया गया कौन सा कथन नामांकन के संबंध में गलत है? इसका आंसर ये वाला, नॉमिनी का संपूर्ण दावे का पूरा अधिकार होता है नॉमिनी का, दोस्तों ये गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पॉलिसी के अंतर्गत गारंटीकृत समर्पण मूल्य प्राप्त करने के लिए कानून के अनुसार कब तक के लिए प्रीमियम भुगतान किया जाना चाहिए? इसका आंसर ये रहा, कम से कम दोस्तों अगर आप तीन साल तक अपनी किस्त भरोगे तब जाकर अगर आप पॉलिसी को कैंसिल करवाते हो तो आपने जितना पैसा भरा था आपको पैसा पूरा वापस मिल जाएगा, ठीक है। तीन साल से पहले अगर आप पॉलिसी को बंद करवाते हो, कैंसिल करवाते हो, तो उस केस में आपको पूरा पैसा नहीं मिलेगा, आपका पैसा कट के आपको वापस मिलेगा, ठीक है। मतलब जितना भरा आपने उसमें से भी पैसा काट लिया जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किसी पॉलिसी को कब व्यपगत समझा जाता है? अगर रियायती अवधि प्रीमियम भुगतान नहीं किया गया है, मतलब पॉलिसी का प्रीमियम भुगतान नहीं किया गया है तो उसको व्यपगत समझा जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगर पॉलिसी धारक देय तिथि तक भुगतान नहीं करता, मतलब जो उसकी डेट थी कि भाई इतनी तारीख तक इसकी किस्त आ जाना चाहिए और उसने किस्त नहीं भरी, तो उस केस में रियायती अवधि के दौरान डैश दौरान मर जाता है, तो ऐसे में क्या होगा? मतलब कि उसने पॉलिसी नहीं भरी और कुछ टाइम पीरियड में मर भी गया, तो उस केस में जो बीमा कंपनी है बकाया प्रीमियम घटाने के बाद दावे का भुगतान करेगी, समझ रहे हो। मतलब जितना प्रीमियम उसका रह गया था उसको घटा के बाकी पैसा वापस लौटा देगी जो घर वाले हैं उसके, उसको, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, एक कार दुर्घटना में परवीन की मृत्यु हो गई, ठीक है। लाभार्थी मृत्यु दावे के लिए दस्तावेज प्रस्तुत करता है, ठीक है। नीचे दिया गया कौन सा दस्तावेज है जो स्वाभाविक मौत की तुलना में दुर्घटना मृत्यु के मामले में प्रस्तुत किया जाना चाहिए? मतलब अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है और पॉलिसी से पैसा लेना है पॉलिसी कंपनी से, तो कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए होगा? तो उसमें दोस्तों आपको तहकीकात की रिपोर्ट चाहिए होगी, जो पुलिस की तहकीकात होती है उसकी रिपोर्ट आपको चाहिए होगी, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए कौन से मृत्यु दावे को एक शीघ्र मृत्यु दावा माना जाएगा? इसका आंसर ये रहा, अगर पॉलिसी अवधि के लिए सॉरी अगर पॉलिसी अवधि के तीन वर्षों के भीतर बीमा धारक मृत्यु हो जाती है तो, ठीक है। मतलब आपने आज पॉलिसी ली 2023 में और 2026 से पहले आपकी मृत्यु हो गई, तो उसमें आपको एक शीघ्र मृत्यु दावा माना जाएगा उसमें एक, ठीक है, बहुत जल्दी हो गया, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, दावों के वर्गीकरण शीघ्र या गैर शीघ्र आधार पर बेमेल या बेमेल विकल्प को चुनें। इसका आंसर ये रहा। मियादी बीमा खरीदने के साढ़े पाँच साल बाद प्रवीण मृत्यु हो जाती है, ये इसमें आएगा, ये आएगा तेरा आ, हमारा गैर शीघ्र में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हिप्पोक्रेटस चार सौ साठ चार सत्तर ईसा पूर्व के अनुसार बीमारी का कारण क्या था? उपरोक्त सभी। हिप्पोक्रेटस इसमें जो बीमारी होती थी नॉर्मली वो इन वजह से होती थी, ठीक है। इसके बाद है हमारा अगला क्वेश्चन, सीजीएस कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ चौवन में। सीजीएस कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नीचे दिया गया कौन सा कथन सही पहचान है, मतलब इनमें से कौन सा आ, कौन सी बात है जो सही है? तो इसका आंसर है ये वाला, स्वास्थ्य बीमा का संबंध रुग्णता से है। स्वास्थ्य बीमा का संबंध रुग्णता से है, ये बात सही है। अगला क्वेश्चन है, स्वास्थ्य बीमा में अस्पतालों के संबंध में पीपीएन का सही पूर्ण रूप पहचाने। तो पीपीएन की फुल फॉर्म क्या होती है? Preferred provider network. Preferred provider network किसमें? स्वास्थ्य में, हेल्थ इंश्योरेंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव महतो द्वारा प्रस्तुत एक स्वास्थ्य बीमा जांच के दौरान बीमा कंपनी को पता चलता है कि राजीव महतो के बजाय उसके भाई राजेश महतो को अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, ठीक है। राजीव महतो की पॉलिसी एक फैमिली फ्लोटर योजना नहीं है, ठीक है भाई। यह डैश धोखाधड़ी का उदाहरण है, प्रतिरूपण, मतलब कि जिसने पॉलिसी ली थी, जिसने हेल्थ इंश्योरेंस लिया था, वो बीमार नहीं था, पर उसके नाम पर किसी और को भर्ती करवा दिया, किसमें? अस्पताल में। तो ये प्रतिरूपण धोखाधड़ी का मामला है जिसमें कि रूप मतलब बदला गया बंदे को, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, आईआरडीए के नियमों के अनुसार जांच के तहत जांच के तहत जीवन बीमा पॉलिसी दावे का भुगतान किया जाना चाहिए छः महीना, मतलब छः महीने मैक्सिमम टाइम है अगर किसी की डेथ हो जाती है और पॉलिसी का पैसा लेना है तो जो कंपनी है वो मैक्सिमम छः महीने का टाइम लेगी। ऐसे नहीं है कि कंपनी पैसा नहीं दे रही, कंपनी को आईआरडीए ने ये नियम बनाया है कि भैया छः महीने तक तो आप जांच कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, पर उसके बाद आपको पैसा देना पड़ेगा, कम से कम छः महीने, सॉरी अधिक से अधिक छः महीना है, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सॉरी राज्य बीमा योजना के तहत एक कर्मचारी अपने वेतन का कितने प्रतिशत योगदान देता है? एक पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट, एक पॉइंट सेवन फाइव परसेंट एक कर्मचारी किसमें, जो एक तरह से मान लीजिए आपका पीएफ होता है, तो पीएफ का बात यहाँ पर की गई है, जो स्टेट इंश्योरेंस कोई स्कीम चलती होगी तो उसके तहत इतना परसेंट पैसा कट जाता है उसका, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न प्रदेश परिदर्शन में मृत्यु के नज़दीकी कारणों का पता लगाएं। मतलब एक लाइन लिखी हुई है यहाँ पर, बात लिखी हुई है, इसमें मृत्यु का कारण क्या हो सकता है। घोड़े से गिरने के कारण अजय की पीठ टूट गई, ठीक है भाई। पानी में पड़े रहने के कारण उसे निमोनिया हो जाता है, ठीक है। उसे अस्पताल में भर्ती किया जाता है, पर निमोनिया के कारण वह मर जाता है। तो इसमें कारण क्या होगा, घोड़े से गिरना, ठीक है, घोड़े से गिरना ये कारण होगा। समझ रहे दोस्तों, ये ऐसा नहीं है कि निमोनिया के कारण मरा है वो, ये मरा है घोड़े से गिरने के कारण, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री महेश अग्नि सुरक्षा के लिए अपने घर में वायरिंग को प्रेरित किया, ठीक है, कौन सा जोखिम के तहत इसे वर्गीकृत किया जाता है। मतलब महेश ने अपने घर में फायर, मतलब आग ना लगे इसके लिए इंश्योरेंस करवा दिया, भाई आग लगेगी तो पैसा मिलेगा, ठीक है। तो इसमें जोखिम की कटौती को वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। उसका जो वो था क्लेम था, सॉरी जोखिम था, रिस्क था, वो कम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री सुरेश ने 20 वर्षों के लिए एक पॉलिसी ली है जिसके तहत 20 वर्ष के बाद परिपक्वता प्राप्त करता है, उसने किस योजना के लिए आवेदन किया है। तो इसका आंसर है बंदोबस्ती योजना। बंदोबस्ती योजना के तहत उसने इसके लिए आवेदन किया है। अगला क्वेश्चन है, 32 साल के कपिल हेल्थ कवर लेना चाहते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस लेना चाहते हैं। लंबी प्रक्रिया, चिकित्सा प्रतीक्षा अवधि और प्रसंस्करण में देरी के बिना, तो इसका आंसर होगा हमारा गैर चिकित्सा अंडर राइडिंग। मतलब कि जो 32 साल का कपिल है हेल्थ इंश्योरेंस लेना चाहता है, पर क्योंकि पहले आपका मेडिकल होगा उसके बाद ही आपको पॉलिसी मिलती है हेल्थ इंश्योरेंस खासकर, पर वो हेल्थ इंश्योरेंस बिना मेडिकल चेक करवाए लेना चाहता है, तो उस केस में एक, एक और प्लान होता है उनमें कि जिसमें आप बिना मेडिकल करवाए अपना पॉलिसी ले सकते हो, तो वो आता है हमारा गैर चिकित्सा में, ठीक है। गैर चिकित्सा अंडर राइडिंग जो प्लान होते हैं उसमें आपको हेल्थ चेक करवाने की जरूरत नहीं पड़ती है, मेडिकल कराने की जरूरत नहीं पड़ती है, आपका इंश्योरेंस वैसे ही हो जाता है, ठीक है। उनका प्रीमियम अलग होता है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संतोष ने म्यादी पॉलिसी के लिए आवेदन किया, ठीक है, उसकी अनुमानित मृत्यु दर मानक जीवनों की तुलना में काफ़ी कम है, ठीक है, और इसलिए उससे कम प्रीमियम लिया जा सकता है, ठीक है। जोखिम वर्गीकरण के अंतर्गत संतोष को डैश के तहत वर्गीकृत किया जाएगा, वरीयता प्राप्त जोखिम, वरीयता प्राप्त जोखिम के अंडर इसको वर्गीकृत या फिर कैटेगराइज किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महेश ने गंभीर बीमारी राइडर के साथ एक जीवन बीमा पॉलिसी खरीदी, ठीक है, उसने कारण के पक्ष में, सॉरी, उसने करण के पक्ष में पॉलिसी का पूर्ण समूह समूनिर्देशन किया है, मतलब एक तरह से मान लीजिए उसने नॉमिनेशन किया है, मान लो ऐसे। महेश को दिल का दौरा पड़ा, ठीक है, और गंभीर बीमारी के तहत पचास हजार रुपये का एक दावा उत्पन्न होता है, ठीक है, इस मामले में भुगतान किसे किया जाएगा? करण को, ठीक है भाई, क्योंकि महेश तो बीमार है तो उसके इसमें यहाँ पर करण को भुगतान किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, शीतल बत्तीस साल की सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, ठीक है, जिसकी प्रत्याशित मृत्यु दर मानक मानव जीवन की तुलना में काफ़ी कम है, ठीक है, शीतल को किसके अंतर्गत वर्गीकृत किया जा सकता है? पसंदीदा जोखिम, ठीक है, पसंदीदा जोखिम के तहत वर्गीकृत किया जा सकता है। दोस्तों इन क्वेश्चन को आप रट लेना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम ने बीमा पॉलिसी के लिए आवेदन किया, ठीक है, उसकी प्रत्याशित मृत्यु दर सामान्य से अधिक है, जोखिम का वर्गीकरण किसके तहत किया जाएगा? उपमानक जीवन के, उपमानक जीवन के, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, I R D A I की फुल फॉर्म क्या होती है? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, insurance regulatory development authority of India, ठीक है। टीपीए की फुल फॉर्म क्या होती है? Third party administrator. PPN की फुल फॉर्म क्या होती है? Preferred provider network. RTI की फुल फॉर्म क्या होती है? दोस्तों आरटीआई बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कॉमन चीज़ है, ये आपने बहुत बार सुनी होगी, तो राइट टू इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, आरटीआई की फुल फॉर्म। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, एमआरआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Mortgage redemption insurance, mortgage redemption insurance. इसके बाद है एमडब्ल्यूपीए की फुल फॉर्म क्या होती है? Married women property act, married women property act इसकी फुल फॉर्म होती है। इसके बाद है E P sorry E S I C, E S I C की फुल फॉर्म क्या होती है? ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैक्सिमम जो लोग प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं वहाँ पर उनकी ई एस आई कटती है। तो employee state insurance corporation, employee state insurance corporation है आपका, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्री लुक पीरियड कितने दिन का होता है? पंद्रह दिन का, पहले भी हमने किया था। अस्पतालीकरण पूर्व प्री हॉस्पिटलाइजेशन कितने दिन का होता है? तीस दिन का होता है, ठीक है। पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन कितने दिन का होता है? साठ दिन का होता है, ठीक है। दोस्तों ये थे बैंक बीसी में के इंटरव्यू में पूछने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप india post payment bank का इंटरव्यू देने वाले हो बैंक बीसी के लिए, तो वहाँ पर आपके लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। ये सारे क्वेश्चन आपको आने चाहिए। वीडियो को एक दो बार और देख लीजिए। अगर आपको इन सभी क्वेश्चन की PDF चाहिए तो PDF का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। Thank you very much.